हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैंने फ्लेमिंगो के पंदरा फेक्ट के बारे में बता है आप इस वीडियो को पूरा लाश्ट तक देखिए पहला फेक्ट राजहंस अपने विशिष्ट गुलाबी रंग के लिए जाने जाते है दूसरा फेक्ट फ्लेमिंगो की छह अलग-अलग प्रजातिया है जिनमें ग्रेटर फ्लेमिंगो, लेथर फ्लेमिंगो, चीली फ्लेमिंगो, एडियन फ्लेमिंगो, जैम्स फ्लेमिंगो और अमेरिकन फ्लेमिंगो सामिल है तीसरा फेक्ट राजन्स अत्यादिक सामाजिक पक्सी है और बड़ी कॉलोनियों में रहते है जिनमें हजारों व्यक्ति सामिल हो सकते है चौथा फेक्ट ये पक्सी अफरिका, अमेरिका, यूरोप और एसिया सही दुनिया के विबिन्न हिस्सों में पाये जाते है पाँच्वा फेक्ट राजन्स के पेर और गर्दन लंबी होती है जो उन्हें उतले पानी में चलने और अपने बोजन तक पहुचने में सक्सम बनाती है चट्था फेक्ट वे अपनी अनोटी चौँच का उप्योग करते है जो पानी से छोटे जीओ जैसे की जिंगा और सेवाल को खाने के लिए नीचे की और मुडी होई होती है साथवा फेक्ट राजन्स उत्कृष्ट तेरने वाले होते है और पानी में तेरने के लिए अपने जिल्लीदार पेरों का उप्योग करते है आठवा फेक्ट उनकी पतली उपस्तिति के बावजूद राजन्स अपेक्सा कृत बड़े पक्सी है जिनकी कुछ प्रजातिया चार से पांच फिट की उचाई तक पहुचती है और आट पॉइंट आट पाउंड तक वजन करती है नौमा फेक्ट रैकोर्ड पर सबसे पूराना राजन्स 83 साल का था ये ग्रेटर नाम का एक ग्रेटर फ्लैमिंगो था और होस्टेले के एडिले चिडियागर में रहता था दस्वा फेक्ट राजन्स कीचड और पंको से गौसले बनाते है और वे अकसर अपने अंडों को शिकारियों से बचाने के लिए उन्हें छोटे द्रिपो या पानी में मिट्टी के फ्लैटों पर रखते है ग्यारमा फेक्ट नर और मादा राजन्स दोनों अंडों को सेने में भाग लेते हैं उन्हें गरम रखने के लिए बारवा फेक्ट राजन्स चूजों का जनम सफेद या भूरे पंकों के साथ होता है और समय के साथ साथ दीडे दीडे उनका गुलाबी रंग विक्सित हो जाता है क्योंकि वे अपने विशेज आहर का सेवन करते हैं तेरवा फेक्ट राजन्स की आँखों के उपर एक विशेज ग्रंती होती है जिसका इस्तिमाल वे अपने पंकों को सवारने और कंडिशन करने के लिए करते हैं चौदवा फेक्ट ये पकसी लंबी दूरी तक उड़ान बनने के लिए सक्सम है और कुछ आबादी प्रवासी यात्राय करती है जो सेंकडों मिलकी दूरी तई कर सकती है पंदरवा फेक्ट फ्लैमिंग अपने चमकीले गुलाबी पंकों श्टिलट जैसी टांगों और ऐसाकार की गर्दन के लिए प्रसिद्ध है तो मैंने आपको बता दिया पंदर फेक्ट के बारे में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके बहुत बहुत सुक्रिया